Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे Question no. 9। तो ध्यान दीजिएगा, the area of a square field is 60,025 metre square. तो ये हमने बना लिया है area of a square field, और इसमें ये square field की जो एरिया है वो दे दिया है 60,025, 60,025 मीटर स्क्वायर। ओके, ये पूरा होल एरिया। अब ये कह रहा है कि अ मैन साइकिल्स, एक मैन जो है साइकिल चला रहा है अलोंग इट्स बाउंड्री, इसके बाउंड्री के चारों तरफ, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ से स्टार्ट किया, आ, कितना स्पीड है उसका, 18 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ से ये जो है मूव करते हुए इसके बाउंड्री की तरफ जा रहा है, ऐसे चला रहा है, ठीक है। और चलाते चलाते वो आ गया स्टार्टिंग पॉइंट पर, ठीक है, यहाँ पर। तो कहने का मतलब कि ये जो स्पीड है इसका दे दिया है 18 किलोमीटर पर आवर, और ये जो है ऐसे घूम करके चारों तरफ से बाउंड्री से वो स्टार्टिंग पोजीशन पर आ रहा है। तो यहाँ बोल रहा है कि in how much time, in how much time will he return at the starting point, माने कि जहाँ से स्टार्ट किया है, ये जो स्टार्टिंग पॉइंट है ये, यहाँ पर कितना टाइम लगेगा इसको बाउंड्री से क्रॉस करते हुए यहाँ पर आने में। तो यहाँ पर करेंगे क्या आप, आपको क्या करना पड़ेगा, ये डिस्टेंस निकालना पड़ेगा ना कि ये डिस्टेंस कितना ये कवर कर रहा है, क्योंकि यदि स्पीड दे दिया है तो स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। फार्मूला हमारा होता है speed is equal to distance upon time. और हमें यदि टाइम निकालना है, टाइम पूछा है ना, in how much time, in how much time will he return, तो हमें टाइम निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, डिस्टेंस निकालना पड़ेगा। तो टाइम इज इक्वल टू क्या होगा, डिस्टेंस अपान, ये स्पीड को नीचे ला सकते हैं और हमारा फार्मूला बन जाएगा ये। तो यहाँ पर डिस्टेंस पता होना चाहिए और स्पीड तो पता है ही, ठीक है। स्पीड आपका 18 किलोमीटर पर आवर। तो हमें डिस्टेंस पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर के, ये जो square field है इसके चारों तरफ की जो बाउंड्री है इसका लेंथ फाइंड करना पड़ेगा, और इसकी बाउंड्री का लेंथ उतना ही होगा जितना इस square field का पेरीमीटर होगा। और पेरीमीटर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, साइड ऑफ दिस स्क्वायर निकालना पड़ेगा। तो पहले पहले हमें एज्यूम करना पड़ेगा, सपोज करना पड़ेगा, let the side of the square field be A, और हम फिर इसके एरिया से फाइंड करेंगे ए, मतलब इसका साइड फाइंड करेंगे, उसके बाद हम फाइंड करेंगे इसका पेरीमीटर, फिर हमारा यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। तो let, let the side of the square field, Square field is a metre, मान लीजिए ए मीटर है, हमने यहाँ पे मीटर माना है, ठीक है। तो हमें अब करना क्या है कि पहले ए की वैल्यू निकालनी है। तो क्लियरली यहाँ पर दिया हुआ है कि एरिया दिया हुआ है सिक्सटी थाउजेंड ट्वेंटी फाइव, तो हम ए स्क्वायर बराबर लिख सकते हैं सिक्सटी थाउजेंड ट्वेंटी फाइव, है कि नहीं, क्योंकि एरिया ही तो ए स्क्वायर होता है, साइड का स्क्वायर, क्योंकि square field है तो square field का क्या होता है, साइड का होल स्क्वायर होता है एरिया। सो एरिया बराबर लिख दिया हमने ए स्क्वायर और ये हो गया इतना बराबर। अब यहाँ पर ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें square root निकालना पड़ेगा इसका सिक्सटी थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का, और यहाँ पर हम निकालेंगे Long division method से ताकि जल्दी में हो जाए हमारा। तो सिक्स थाउजेंड ट्वेंटी फाइव हो गया। एक और मेथड है और वो है आपका क्या, factorisation method. तो फैक्टराइजेशन करेंगे तो काफ़ी लंबा पड़ेगा, तो इसमें सिंपल में ये हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सिक्स का पेयर बन गया है यहाँ पर, सॉरी सिक्स में सिंगल मतलब है बार लग गया यहाँ पर, तो इसमें करेंगे हम तो जाएगा टू से, ओके टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा और यहाँ पर टू रख देंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको टू और ये डबल जीरो जो है नेक्स्ट वाला जो पीरियड है वो उतर जाएगा यहाँ पर, और ये हो जाएगा टू टू फोर। अब फोर का टेबल पढ़ेंगे, देखेंगे कि ट्वेंटी कितनी बार में आ रहा है, तो फोर फाइव या ट्वेंटी होता है तो फाइव बार में जाएगा नहीं क्योंकि टू हंड्रेड से ज़्यादा आ जाएगा फाइव से, तो हम क्या करेंगे कि फोर बार में ही ले जाएंगे। तो फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स, वन कैरी ओवर, फोर फोर जा सिक्सटीन और वन सेवनटीन। अब माइनस करेंगे तो यहाँ टेन में से सिक्स जाएगा फोर और यहाँ नाइन में से सेवन जाएगा टू, ट्वेंटी फोर और यहाँ पर हो गया खत्म, ट्वेंटी फोर हो गया और ये ट्वेंटी फाइव अब यहाँ पर उतार लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर एट। अब यहाँ पर देखना होगा, देखिए फोर से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फोर में कितनी बार में चला जाएगा, फाइव टाइम्स में, फोर फाइव जा सॉरी फाइव ट्वेंटी हो जाएगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर आएगा, लेकिन हम सिक्स से यदि ले जाएंगे तो यहाँ पर फाइव नहीं आ पाएगा, तो हमें फाइव से ले जाना पड़ेगा एक्चुअली, यहाँ पर फाइव है तो इसलिए। तो अब ये कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब कि दूसरी बार गया था किससे, फोर से गया था यहाँ पर, और अब गया है फाइव से, मीन्स टू फोर फाइव आ जाएगा। फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव का फाइव, फाइव एट जा forty and two forty two, four carry over, five four जा twenty and four twenty four, cancel out हो गया। मतलब कि हमारा जो आ गया square root वो आ गया ये टू फोर फाइव, मीन्स इतना बराबर आ गया टू फोर फाइव मीटर हो जाएगा, क्योंकि ये मीटर स्क्वायर में दिया हुआ था, ठीक है। तो मीटर बाहर निकलेगा, ओके। तो हमारा निकल गया साइड, तो लेंथ ऑफ वन साइड मिल गया हमें। तो अब हम निकाल सकते हैं, सो पेरीमीटर निकाल सकते हैं, और perimeter is the distance, okay, perimeter of the square field, तो पेरीमीटर जो होगा वो हो जाएगा फोर इंटू साइड, मतलब कि four into two forty five, और ये हो जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर फाइव जा ट्वेंटी का zero, two carry over, four five four sixteen, sixteen nine two eighteen का eight, one carry over and four two जा एट और one nine, nine hundred eighty metre. तो अब हमने निकाल लिया है नाइन हंड्रेड एटी मीटर। ये क्या हो गया, ये टोटल लेंथ हो गया इसके बाउंड्री का, बाउंड्री का लेंथ हो गया। तो अब हम ये डिस्टेंस, ये फॉर्मूला लगा देंगे, time is equal to distance upon speed, क्योंकि स्पीड हमें दिया हुआ है एटीन किलोमीटर पर आवर, लेकिन हम यहाँ पर एटीन किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर भी मीटर में है तो इसको भी मीटर पर सेकंड में करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख लेंगे कि also given that speed is equal to, speed of cycling दिया हुआ है एटीन किलोमीटर पर आवर, तो इसको यदि मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो मिलेगा हमें एटीन इंटू, किलोमीटर को चेंज करिए मीटर में तो वन थाउजेंड मीटर हो जाएगा अपान, और आवर को चेंज करिए सेकेंड में तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये कट जाएगा यहाँ से और ये हो गया यहाँ से, फिर ये सिक्स थ्री जा एटीन होता है और थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स होता है, टू वन जा टू और टू फाइव जा टेन होता है, मतलब कि फाइव मीटर एक्चुअली आ जाएगा, फाइव मीटर पर सेकेंड। तो हमारा स्पीड आ गया मीटर पर सेकेंड में फाइव मीटर पर सेकेंड। हमें निकालना है टाइम, तो hence time is equal to, so required time, required time is equal to a distance upon speed, distance upon speed equal to distance कितना है नाइन हंड्रेड एटी मीटर, इतना ही तो ट्रेवल कर रहा है, है कि नहीं। ये पूरा जो साइकिलिंग कर रहा है तो यहाँ से जा करके और पूरा इस square field के चारों तरफ जा रहा है, इसका मतलब कि वो nine hundred eighty metre total perimeter cover कर रहा है। तो इतना अपान स्पीड कितना है फाइव मीटर पर सेकेंड का यूज करेंगे, फाइव मीटर पर सेकेंड। अब यहाँ पर सेकेंड में आंसर आएगा फाइव हंड्रेड फाइव और ये कटेगा तो कितना मिलेगा फाइव हंड्रेड फाइव, फोर बचेगा फोर्टी एट एंड फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, थर्टी हो जाएगा, फाइव सिक्स थर्टी मीन्स मिल जाएगा हमें वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। और देखिए मीटर मीटर भी कट गया, सेकेंड मिलेगा वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स सेकेंड। अब इसको हम यदि चेंज करें मिनट में, क्योंकि हमारा आंसर जो है ये मिनट और सेकेंड में आएगा, तो यहाँ पर हम सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे। यदि हम सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा, ये आ, मिनट में चेंज हो जाएगा। तो अभी नहीं करते हैं, इसके आगे नेक्स्ट वाले स्टेप में करते हैं। तो इसको हटा देते हैं अभी। इक्वल टू यहाँ पे कर लेंगे हम वन नाइन्टी सिक्स अपान सिक्सटी, तो ये हो जाएगा मी, मिनट, मिनट में, ठीक है, मिनट। लेकिन जो रिमाइंडर बचेगा वो सेकेंड में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर कटा लेते हैं पहले। तो यहाँ पर यदि हम डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स, थर्टी हो गया, एंड टू नाइन जा एटीन एंड वन सिक्सटीन और टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू से कटेगा फिफ्टीन आ जाएगा यहाँ पर, और टू थ्री जा सॉरी टू फोर जा एट, टू फोर जा सॉरी ओके टू फोर जा एट एंड टू नाइन जा एटीन, मतलब फोर्टी नाइन अपान फिफ्टीन मिलेगा, ठीक है। अब अब ये कट कट नहीं पाएगा, करेक्ट। अब यहाँ डिवाइड कर दीजिए, तो फिफ्टीन से यदि डिवाइड करते हैं तो देखिए कैसे कन्वर्ट करेंगे आप। थोड़ा सा हम इसको नीचे खींच लेते हैं पेज को, ओके। तो यहाँ पर हम कैलकुलेट कर लेते हैं, फाइनली हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पर। तो 49 को डिवाइड कर दीजिए 15 से, तो मिलेगा आपको, पहले कन्वर्ट करिए इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में, तो मिलेगा फिफ्टीन थ्री जा क्या होता है, 45 होता है, और रिमाइंडर कितना बचेगा, रिमाइंडर बचेगा 45 फोर अपान फिफ्टीन। तो इतना मिनट टोटल हुआ, लेकिन हमें सेकेंड में निकालना पड़ेगा। देखिए थ्री मिनट टोटल है, थ्री मिनट क्या है, होल है, तो हम लिख सकते हैं कि थ्री मिनट, लेकिन जो ये फ्रैक्शन में दिया हुआ है इसको हम सेकंड में चेंज कर सकते हैं। कैसे, फोर अपान फिफ्टीन में यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं सिक्सटी से तो इतना सेकंड मिलेगा। तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी होता है। अब फोर फोर जा मिलेगा, फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन सेकेंड हो जाएगा। मीन्स हमें टोटल जो आंसर मिल जाएगा, फाइनली आंसर वो मिल जाएगा three minute and four four sixteen, sixteen second. This will be your final answer. तो इतना टाइम लगेगा उस पर्सन को जो आदमी साइकिलिंग कर रहा है इस बाउंड्री के चारों तरफ जाने के लिए, टोटल टाइम लगेगा थ्री मिनट सिक्सटीन सेकेंड। तो आप समझ चुके होंगे कैसे हुआ ये और कैसे करना होगा, ठीक है। Thank you so much for watching. एक कमेंट जरूर करिएगा एंड सब्सक्राइब यदि नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड लाइक एंड शेयर तो जरूर करिएगा। Thank you so much again, bye.